स्टूडेंट सीबीएसई बची हुई परीक्षा की तैयारी में है, लेकिन संक्रमण के डर से अभिभावक चिंता में है। बोले, बच्चों को प्रमोट किया जाए। जी हाँ स्टूडेंट, मानव संसाधन मंत्रालय ने दसवीं सिर्फ नॉर्थ ईस्ट इंडिया दिल्ली के लिए और बारहवीं की परीक्षा की DATESHEET घोषित करने की बात कही है। जी हाँ, आज यानी कि 18 मई को शाम तक DATESHEET आ सकती है आप लोगों की, किन विषयों की परीक्षा किस डेट को होगी, यह DATESHEET आज मंत्रालय के द्वारा अनाउंस की जाएगी। लेकिन कोरोना के मौजूद हालात के चलते इसे करवा पाना आसान नहीं है। मंत्रालय और सीबीएसई से स्थिति स्पष्ट न होने से अभिभावकों और छात्रों की चिंता बढ़ी हुई है। उनका कहना है कि पेपर देते वक्त संक्रमण का खतरा रहेगा, इसलिए क्यों ना बच्चों को अगली क्लास में प्रमोट कर दिया जाए। जी हाँ दोस्तों, सारे पेरेंट्स की यही डिमांड है कि सभी बच्चों को अगली क्लास में प्रमोट कर दिया जाए। साथ ही मैं आप लोगों को बता दें, एफआईसीसीआई की assistant secretary general Shobha Mishra Ghosh ने बताया कि एग्जाम सेंटर पर परीक्षा करवाने में संक्रमण का डर है। बच्चों को स्कूल भेजने से पहले दो बातें जरूरी है। स्कूल में कोई भी गतिविधि तभी शुरू हो जब संक्रमण का ग्राफ नीचे आए और स्कूल खुले तो सोशल डिस्टेंसिंग और सैनिटाइजेशन का सख्ती से पालन हो, क्योंकि अधिकांश स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा है कि बैठते वक्त बच्चों की कोहनी टकराती है। एक तिहाई बच्चे ही स्कूल लाए जाए। टीचिंग स्टाफ स्कूल जरूर आए ताकि ऑनलाइन पढ़ाई में मदद मिल सके। इसी बीच आप लोगों को बता देना चाहूंगा कि इंटरनेशनल बोर्ड रद्द कर चुका है परीक्षाएं, बच्चों को प्रमोट करेगा। चलिए आप लोगों को एक जानकारी दे दे, ऑल इंडिया पेरेंट्स एसोसिएशन के अध्यक्ष अशोक अग्रवाल ने क्या कहा। उन्होंने कहा कि अधिकांश अभिभावक बच्चों को स्कूल नहीं भेजना चाहते हैं, ऐसे में दसवीं और बारहवीं की एग्जाम लेना जोखिम भरा हो सकता है। अभिभावकों का कहना है कि बच्चों को प्रमोट कर देना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं दिल्ली पेरेंट्स एसोसिएशन की और उनके अध्यक्ष क्या कहते हैं। तो अध्यक्ष अपराजिता गौतम का कहना है कि बारहवीं के नंबर से बच्चों का भविष्य तय होता है। बच्चों का कहना है कि एडमिशन के लिए बेस्ट फोर विषय में अच्छे नंबर चाहिए होते हैं। हालांकि अभिभावक बच्चों को एग्जाम सेंटर भेजने से डरे हुए हैं, संक्रमण कम होने तक स्कूल नहीं खोले जाने चाहिए, यह कहना है अध्यक्ष अपराजिता गौतम का, जो कि दिल्ली पेरेंट्स एसोसिएशन की अध्यक्ष है। अब हम लोग आपको बताते हैं कि अनएडेड रिकॉग्नाइज्ड प्राइवेट स्कूल्स का क्या कहना है। जनरल सेक्रेटरी और दिल्ली में माउंट आबू पब्लिक स्कूल में बोर्ड मेंबर भरत अरोड़ा ने कहा है कि बारहवीं के अंकों से बच्चों का भविष्य तय होता है। रही बात स्कूल खुलने की, तो हम तैयारी में जुटे हैं, सरकार के निर्देश पर ही आगे का कार्य शुरू करेंगे। काफी बच्चे कमेंट्स के माध्यम से मुझसे पूछते हैं कि सर आईसीएसई बोर्ड का क्या निर्णय है, तो आप लोगों को बताना चाहूंगा कि अधिकारियों ने कहा है कि परीक्षा के संबंध में पहले ही पत्र जारी कर चुके हैं। एक मई को जारी पत्र में उन्होंने स्पष्ट किया है दसवीं और बारहवीं के बच्चे पेपर करवाए जाएंगे। यह भी कहा है कि केंद्र सरकार के निर्देश पर ऐसा कोई कदम उठाया जाएगा, बिना केंद्र सरकार की सहमति के कोई भी एग्जाम नहीं ली जाएगी, यह कहना है आईसीएसई बोर्ड का। अब हम लोग बात करते हैं इंटरनेशनल बैकलॉरिएट का, मींस आईबी का। भारत में लॉकडाउन लगते ही दसवीं और बारहवीं की परीक्षा रद्द कर इन कक्षाओं में बच्चों को प्रमोट करने का आदेश दे चुका है। जी हाँ, आईबी ने अपना डिसीजन पहले ही ले लिया है। दसवीं और बारहवीं के बच्चों को अगली क्लास में प्रमोट कर देना चाहिए और उन्होंने ऐसा आदेश भी निकाल दिया है। students और पेरेंट्स के मन में लगातार संशय बना हुआ है कि हमारी एग्जाम होगी या नहीं होगी और ये हम लोग किस हिसाब से पढ़ाई करें, क्या हम बारहवीं की पढ़ाई करें या फिर हमको नेक्स्ट हमारे फर्दर फ्यूचर के लिए पढ़ाई करना चाहिए। और मानव संसाधन विकास मंत्रालय और सीबीएसई की बात करें तो वह अपनी तैयारियों में है और वह मानते हैं कि शायद संक्रमण कुछ कम हो जाएगा। मंत्रालय और बोर्ड के अधिकारियों का मानना है कि जब जुलाई में 10वीं और 12वीं की परीक्षाएं होगी तब तक संक्रमण कुछ कम हो जाएगा। वहीं कुछ अधिकारियों ने बताया कि शेष परीक्षा को लेकर छात्र और अभिभावक तनाव में है। यह भी अहम है कि कोरोना में चीजें तेजी से बदल रही है, इसलिए जून के अंतिम हफ्तों में फिर रिव्यू किया जाएगा और रिव्यू किया जा सकता है दोस्तों। और आपकी परीक्षा की डेट या तो एक्सटेंड कर दी जाएगी जुलाई से, या तो एग्जाम रद्द कर आपको नेक्स्ट क्लास में प्रमोशन दे दिया जाएगा। तो यहाँ पर मंत्रालय और सीबीएसई दोनों ने क्लियर किया है कि जून के अंतिम हफ्ते तक भी हम लोग रिव्यू करेंगे क्या स्थिति है, कोरोना का कहर बढ़ रहा है या फिर अब आंकड़े गिर रहे हैं, और आंकड़े गिर रहे होंगे तो आपका जैसा कि आज datesheet अनाउंस की जाएगी 1 जुलाई से 15 जुलाई के बीच में एग्जाम की, तो उस datesheet के हिसाब से आपकी फर्दर EXAMS होगी। अधिकारियों ने कहा है कि कई लोगों के सुझाव यह भी आए हैं कि 10वीं और 12वीं के बच्चों को प्रमोट कर दिया जाए। वहीं 12वीं के बच्चों के भी सुझाव आए हैं परीक्षाएं हो ताकि उन्हें विश्वविद्यालय में एडमिशन के लिए अच्छे अंक का एडवांटेज मिल सके। और इस बारे में मीडिया ने मानव संसाधन विकास मंत्री के स्कूल एजुकेशन विभाग की सेक्रेटरी अनीता करवाल से भी बात की, उनसे संपर्क करने की कोशिश करी, परंतु अपना स्टेटमेंट देने से मना कर दिया है। तो यह थी आज की ताजा इंफॉर्मेशन दोस्तों। यदि आपको यह इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेटिव लगी हो और आप लोग फ्यूचर में भी ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं जिसमें आप लोगों को हम लोग सारे बोर्ड तथा सारे अधिकारियों की ऑफिशियल न्यूज, ऑफिशियल अनाउंसमेंट आप तक पहुंचा, तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा यह यूट्यूब चैनल abhi sir, और साथ ही पास में बेल आइकॉन पर जाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस की अपडेट आप तक पहुंच पाए सबसे पहले। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।